बेटा तु यहां, तुझे कुछ चाहिए था, तुझे कुछ चाहिए था, तुझे कमड़े में मैं बेना के लिखे आती हूँ ममी मैं अपना खाना खुद बना लूँगी, आप चाहिए इसको अचानक से क्या हो गया? अरे बेटा, ओ कपरे प्रेस नहीं है, तु रुख जब मैं करके दे रही हूँ ममी, अपसे मैं अपना कपरा प्रेस कल लूँगी, आपको मेरा कोई काम करने के जुरत नहीं, मैं अपना काम खुद कल लूँ यह अचानक से मेरी बेटी को क्या हो गया? क्या हो गया बेटा? कुछ नहीं मा, मैं तेरी मा हूँ, तु मेरी साथ इतना रूट बिहेव क्यों कर रही है? मैं कुछ गल्ती कर दी क्या? मा, पापा तो मुझे बच्पन में छोड़के चले गए हैं, और आप मेरी शादी कर दोगी, तो आप भी मुझे दूर चली जाओगी, फिर क्या पाइदा? सारा खाम तो मुझे खुद को ही करना है न, तो फिर मैं अभी सही अधर डाल लेती हूँ ऐसे नहीं है बेटा, बेटियों को शादी करके एक दिन से सुरल जाना ही पड़ता है, तू अभी शे इतना परिशन क्यों हो रही है, अभी थोड़ी ना तेरे शादी हो रही है, तू अभी शे इतना टेंशन मतले, मैं बरिया चाहे बना के ला रहे हूँ, दोनों मिलके पि वैसे भी भाबी की शादी हो गई है, तो वो ये जुमके का क्या करेंगी, इसे तो मैं अपने सस्राल पहन कर जाओंगी, मेरे सस्राल वाले सब देखेंगे मुझे ये कैसे बात कर रहे है तू, ये बहु की मा की आखरी निशानी है मैं नहीं जानती मा, आप भाबी से बोलो, कि वो ये जुमके मुझे दे दे अरे माजी, अगर दीदी को ये जुमके पसंद है तो वो उन्हें रखने दीजिए नहीं बहु, अपनी बेटी को जेवर पहनाने के लिए, उसको खुश करने के लिए क्या, अपनी बहु का जेवर उठा के उसको दे दू माजी, अगर ये जुमके दीदी को पसंद है तो मैं उन्हें दे दूँगी नहीं बहु, ये सब अच्छा नहीं लगता, तेरा गयना पहना के अपनी बेटी को बीदा करूँ और अपनी बहु को बिना गयना के रखूँ, ये सब एक मा को शोभा नहीं देता ठीक है माजी और तू, अपसे अपना पराया बंद कर ठीक है माँ बेटा ज़रा देख तो, और देख के बता तो कैसा है अच्छा है तुम्हें पसंद आया पर आप ये सब मुझे क्यों बता रही है मैं और तुम्हारे पापा लर्का देख रहे है तुम्हारे शादी के लिए अरे बेटा, सरकारी नौकरी वाला है मा लड़का पोलिस में है आप लोग एक सरकारी नौकरी देखकर फिसल गए वो बहुत पैसे वाले है तु वहाँ खुश रहेगी अरे तु राज करेगी वहाँ पर राज पर ये ज़रूरी तो नहीं न कि जो लड़का सरकारी नौकरी करे वही सिर्फ आपकी वेटी को खुश रख पाए ये सब सोच अपने दिमाग से निकाल दीजिए एक साधारे निसान भी एक लड़की को खुश रख सकता है और शादी के लिए पैसा होना जरूरी नहीं है रिष्टे में प्यार और सम्मान का होना बहुत जरूरी एक लड़की के लिए और रही बात मेरी शादी की तो जब तक मेरी पढ़ाई कमप्रेटी ही हो जाती तब तक में शादी नहीं करूंगी हाँ बात तो तू सही कर रही है तो ठीक है मा आप ये बात पापा को भी समझा दीजेगा ठीक है जैसे तुझे ठीक लगे एक लड़की के जिन्दिगी के लिए प्यार माईने रखता है या पैसा आप लोग कमेंट करें ये ले बेटा कप्रे और गैने कल लड़के वाले तुझे देखने आएंगे तो ये सब पैन के रेडी हो जाना मा आपको तो पता है न मैं किसी और से प्यार करती हूँ मैं उसी से ही शादी करूँगी उसके बावजूद तेख बेटा अगर अपने कास्ट का होता तो मैं करवा देती लेकिन तेरा पापा नहीं मानेंगे इसका मतलब तो ये है न कि मेरी खुशी कोई माहिने नहीं आपके लिए तुमारे पापा का समाज में बहुत नाम है वो तुमारे शादी के लिए नहीं मानेंगे आप लोगों के लिए समाज की खुशी ज्यादा माईने रखती है तो क्या मैं अपनी खुशियों का गला को उट दू यह सब मुझे नहीं बता है यह सब पैन के कल तुझ मुझे देखने के लिए दूबारा मुझे बोलना ना पड़े रेडी हो जाना हलो मा बेटी कैसी है तू क्या कर रही है कुछ नहीं काम कर रही है तू खुश तो है ना हा मा मैं बहुत खुश हूँ यहाँ भले पिट रही हो यहाँ पर तो क्या हुआ अपने चात वाले से प